अस्सलाम वालेकुम welcome back to the new video. तो आज मैं अगेन आ गई हूँ आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार और इजी रेसिपी के साथ, जिससे आप लोग बेकरी के बिस्किट बिल्कुल ही भूल जाएँगे। बेहद आसान रेसिपी तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैं आज BAKERY STYLE BISCUITS बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने दो कप नॉर्मल सा आटा ले लिया है, जो कि हम घर पर जिससे रोटियाँ बनाते हैं। वन टेबल स्पून ज़ीरा, वन टीस्पून अजवाइन, वन टीस्पून सॉल्ट। सॉल्ट आप अपने हिसाब से यूज़ कीजिएगा अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। एक कप बेसन, एक कप देसी घी लेना है, जिससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इस रेसिपी में। एक कप हमने जो है वो शुगर ले ली है और साथ ही साथ जो है वो वन टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है। अब यहाँ पर मैंने अजवाइन और ज़ीरा को पैन में डाल दिया है, जिसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे थोड़ा सा, यानी कि हल्का हल्का सा सेक लेंगे। जलाना नहीं है, बिल्कुल हल्का हल्का सा जो है वो सेक लेना है। यहाँ देखें इस तरीके से, बिल्कुल ही मीडियम फ्लेम पर। हाई फ्लेम पर करेंगे तो डेफिनेटली ये जल ही जाएगा। अब हम इसको निकाल लेंगे अपने फ्लोर पर या स्लिप पर। इसके बाद यहाँ पे मैंने रोलिंग पिन ले लिया है, क्योंकि मैंने, मुझे इसको बिल्कुल हल्का सा पीस लेना है, यानी कि थोड़ा सा इसको पाउडर फॉर्म में ले आना है, लेकिन बहुत ही हल्का हल्का पीसना है। अगर ज़्यादा पीसना होता तो डेफिनेटली हम लोग मशीन यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं रोलिंग पिन से कर रही हूँ। इसी फॉर्म में हमें जो है वो ये चाहिए, तो इसके लिए हम रोलिंग पिन यूज़ करेंगे। अब हम इसको एक जो है वो बाउल में ऐड कर देंगे और यहाँ हम रेसिपी का स्टार्ट लेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो आ, आटा ले लिया था, उसमें बेसन, शुगर, बेकिंग पाउडर, नमक, इन सब चीज़ों को ऐड करेंगे, यानी कि एक स्टेनर में ऐड करके छान कर हमारे आटे में ऐड करेंगे। यहाँ देखें बिल्कुल इसी तरीके से आप देख सकते हैं कितने लंग्स होते हैं, इसलिए छानना बहुत ही ज़रूरी है। अब जो है अच्छी तरीके से छान लेने के बाद हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे भी स्पैचुला या स्पून की मदद से। यहाँ देखें इस तरीके से, ताकि जो है वो सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये देखें इस तरह। और अब ये जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है, देख सकते हैं आप। इसी तरीके से हमें जो है वो इसको मिक्स कर लेना है। शुगर जो है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से यूज़ कीजिएगा। और अब जो हमने ड्राई रोस्ट कर लिया था ज़ीरा और अजवाइन, वो ऐड करेंगे। हाफ इसमें ऐड कर देंगे और हाफ हम जो है वो बचा लेंगे। और अब इसको भी अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है ताकि सारी चीज़ें आटे में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। ये देखें इस तरीके से।
और यहाँ हमारी जो है वो सारी चीज़ें ज़बरदस्त तरीके से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें देसी घी ऐड करेंगे और इसको जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स करते जाएँगे। देसी घी ऐड करने से इस रेसिपी का जो मज़ा इन्हेंस हो जाएगा, जो टेस्ट इन्हेंस होगा, उसकी अलग ही बात होगी। तो आप भी देसी घी यूज़ करें, अगर नहीं है तो फिर आप घी नॉर्मल वाला यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से, बहुत ही ज़्यादा सख्त हाथों से हम इसको मिक्स नहीं करेंगे। यहाँ देखिए इसी तरीके से इसको मिक्स करते जाएंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से हमें जो है वो इसको मिक्स कर लेना है ताकि सारा जो आटा है वो आपस में कंबाइन हो जाए। बहुत ही अच्छे तरीके से सॉफ्ट सॉफ्ट हाथों से मिक्स करते जाएंगे इसको इस तरीके से, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, बिल्कुल आप देख सकते हैं। थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे। ये जो पूरा है डो वो घी से ही हम बनाएंगे। यहाँ देखिए इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से इसको आटे को एक साथ करना है, यानी कि कंबाइन करना है, डो बना लेना है। और अब हम इसको 20 से 25 मिनट तक कवर कर देंगे, रेस्ट देंगे। और यहाँ देखिए 20 से 25 मिनट के बाद अब हम इसके बिस्किट्स बना लेंगे, यानी कि इस शेप में, किस भी शेप में आप बनाना चाहें आप बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। मैं यहाँ पे इस शेप के बना रही हूँ। बिल्कुल अच्छे से इसी तरीके से मैं जो है वो सारे बिस्किट्स अपने बनाकर रेडी करने वाली हूँ। बनाकर हम जो है वो इसको डिश में रखते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से डिश में रखने से पहले डिश को आप जो है वो अच्छे से डस्ट कर लीजिएगा मैदे से या तो कोई भी आटे से, ताकि इसमें जो बिस्किट्स हैं वो चिपके ना बेकिंग के वक्त। ये देखें इस तरीके से। ये जो बिस्किट्स हैं वो मैं आपको विदाउट ओवन बनाना सिखाऊंगी, तो रेसिपी को स्टेप टू स्टेप फॉलो कीजिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा कोई भी पार्ट, अदरवाइज़ आपके बिस्किट्स ख़राब हो जाएंगे, सारी मेहनत ज़ाया हो जाएगी। ये देखिए इस तरीके से इसी शेप में सारे बिस्किट्स को जो है वो रेडी कर लेना है बिल्कुल अच्छे तरीके से। ये देखें इस तरह यहाँ मेरे सारे बिस्किट्स रेडी हैं। अब जो है वो मैं हर बिस्किट पर मिल्क यानी कि दूध लगा लूँगी, यानी कि ब्रश कर लूँगी। यहाँ देखें इस तरीके से। और साथ ही साथ जो हमने बचा लिए थे अजवाइन और ज़ीरे का पाउडर, पाउडर नहीं कहेंगे, जो हमने हल्का सा बस रोस्ट किया था रोलिंग पिन से, वही इसमें ऊपर से थोड़ा सा गार्निश करेंगे और इसको जो है वो दबा देंगे, यानी कि पुश कर लेंगे ताकि इस पर चिपक जाए, बैठ जाए। ये देखें इस तरीके से मिल्क लगाएंगे और ये जो है वो गार्निश करेंगे। बिल्कुल अच्छी तरीके से सारे बिस्किट्स पर यही फॉलो करेंगे। ये देखें इस तरीके से।
और यहाँ जो है वो इसी तरीके से हम अपने सारे बिस्किट्स रेडी करेंगे। अब यहाँ पे मैंने एक पॉट ले लिया है जिसमें एक छोटी सी प्याली या बाउल जो भी कहें वो रख दिया और अब हम इसको प्री हीट होने देंगे 20 से 25 मिनट तक। इसके बाद हम इसमें अपनी डिश ऐड करेंगे, वही डिश जिसमें हमने बिस्किट बेक करने हैं। ये देखें इस तरीके से। और अब हम इसको कवर करेंगे तकरीबन 30 से 35 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। हाई फ्लेम पर नहीं रखेंगे, अदरवाइज़ जो है वो बिस्किट्स ख़राब हो जाएंगे। इसी पॉइंट्स का आपको ध्यान रखना है। After thirty to thirty five minutes हम इसको चेक करेंगे। एक टूथपिक ले लें, उससे चेक कर लें। और ये देखिए इस तरीके से हम जो है उसको चेक करेंगे इजीली। और यहाँ हमारे बिस्किट्स जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से बेक हो चुके हैं, बिल्कुल खस्ता से BAKERY STYLE. देखा कितनी इजी, कितनी झटपट तरीके से हमने without oven biscuits bakery style घर पर ही बना लिए। तो अब बस इसको हम जो है वो अच्छी तरीके से निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक स्पैचुला या एक स्पून ले लें जिसकी मदद से आप इजीली इसको निकाल सकते हैं। देख सकते हैं कितने इजीली ये जो है वो निकल जाते हैं। तो बस इसी तरीके से मैं सारे बिस्किट जो हैं वो सर्व करूँगी एक प्लेट में। और यहाँ आप देख सकते हैं कितने खस्ता और कितने मज़ेदार ये बनकर रेडी हुए हैं। तो देखा कितनी इजीली हमारी recipe रेडी हो गई। उम्मीद करती हूँ कि आपको recipe पसंद आई होगी। recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर कर दिया करें और कमेंट भी ज़रूर कर दिया करें। इससे हमें मोटिवेशन मिलती है और हमें पता चलता है कि कितने लोग पसंद करते हैं हमारी वीडियोस को। तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा चैनल को ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।